गुड आफ्टरनून क्लास एट्थ। हम लोग अपने तीसरे चैप्टर पर पहुँच चुके हैं जिसका नाम है synthetic fibre and plastic. Okay, तो पिछले वीडियो में भी हमने स्लाइड्स के द्वारा पढ़ा था, जो इस चैप्टर की पहली वीडियो है। ओके, लेकिन कई बच्चों ने कहा कि वो स्लाइड्स इतनी क्लियर नहीं दिख रही है, वो मैंने नेट से जो है डाउनलोड की थी, तो आज मैंने स्लाइड्स खुद बनाई हैं। आई होप आपको क्लियर नज़र आए ये। हम्म, तो जैसे चैप्टर का नाम ही है synthetic fibre and plastic. तो synthetic fibre क्या होते हैं, ओके, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया है। Synthetic fibre का पहला टाइप यानी जो फुली synthetic fibre है, कम्प्लीटली synthetic fibre है नायलॉन, उसके बारे में हमने पढ़ा था पिछले वीडियो में। ओके, और नायलॉन के कैरेक्टरिस्टिक पढ़े थे, उसके अलावा हमने उसके यूजेस पढ़ लिए थे। अब हम आज जो दूसरे synthetic fibre आपकी बुक में दे रखे हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। प्लास्टिक को हम तीसरे वाले वीडियो में कवर करेंगे। ओके, तो आज जो सेकंड वीडियो है इस चैप्टर का, इसमें मैं जो दूसरे synthetic fibre हैं आपकी बुक में, जैसे आपकी बुक में पॉलिस्टर दिया है, रेयॉन दिया है, इसके अलावा आपकी बुक में एक्रेलिक दे रखा है। ओके, तो इनको हम आज इनकी प्रॉपर्टीज़, इनके यूजेस, उस सबको इस चैप्टर में, इस वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपको जो है इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन वो जानना है या नायलॉन के बारे में जानना है तो आप पिछली वीडियो एक बार दोबारा से देख लीजिए। ओके, तब आपको ज़्यादा अच्छे से ये वाली वीडियो भी समझ आ जाएगी। अगर अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो एक बार आप उसको देख लीजिए। अब पहला हमारा जो है इसमें बच्चे सोच सकते हैं इस चीज़ को कि synthetic fibre, fibre तो हमने आज तक सिक्स सेवेंथ पे पढ़ा कि फाइबर से तो कपड़े बनते हैं, जैसे कॉटन है, ओके, जूट है या फिर आपका सिल्क है, लेकिन यहाँ पर synthetic fibre के साथ यहाँ पर प्लास्टिक क्यों दे रखा है, प्लास्टिक को अलग से चैप्टर में क्यों नहीं दिया गया है, प्लास्टिक और synthetic fibre को एक ही चैप्टर में क्यों कवर किया गया है, एक साथ क्यों जो है चैप्टर में दिया है। तो इसका आंसर यही है कि जो synthetic fibre होते हैं और जो प्लास्टिक होता है, मैंने पिछले चैप्टर में आपको बताया था, ये पॉलीमर्स होते हैं। पॉलीमर मतलब इनको जो है केमिकल्स के द्वारा छोटे छोटे आपके जो सिंगल यूनिट होती है, यानी मोनोमर जिनको बोला जाता है, उनको आपस में जोड़ा जाता है और उससे क्या बनता है, आपकी एक लंबी चेन बनती है जिसको हम पॉलीमर कहते हैं। तो चाहे वो synthetic fibres हैं, चाहे वो आपका प्लास्टिक है, दोनों आपके क्या हैं, आपके पॉलीमर्स हैं। दूसरी चीज़ ये कि जो आपके synthetic fibre और प्लास्टिक है, ये आपका पेट्रोलियम एक्सट्रैक्शन के द्वारा जो आपके पेट्रोकेमिकल्स निकलते हैं, पेट्रोकेमिकल्स के एग्जांपल्स जैसे आपका केरोसिन होता है घरों में, मिट्टी का तेल, ओके, डीजल, पेट्रोल, ये सब आप जानते हैं। अब आपका पेट्रोल के बारे में, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के बारे में आपके अगले चैप्टर, मतलब आपके जो आने वाला चैप्टर्स हैं उसमें आपका है इस क्लास में, ठीक है, क्लास एट्थ में, उसमें आप डिटेल में पढ़ेंगे। अभी मैं बस आपको इतना बता दूं कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जैसे आपके एग्जाम्पल्स मैंने कुछ आपको बता दिए। आप जो है सर्दियों में वैसलीन जेली लगाते हैं, ओके, वो भी आपका पेट्रोलियम प्रोडक्ट होता है। तो प्लास्टिक को और जो ये synthetic fibres होते हैं इनको पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स यानी उन्हीं के द्वारा बनाया जाता है, पेट्रोकेमिकल्स के द्वारा इनको मैन्युफैक्चर किया जाता है, ठीक है। तो इसलिए भी इनको एक साथ रखा गया है। एक तो ये पॉलीमर है, दूसरा ये इनका जो रॉ मटेरियल है वो आपके पेट्रोलियम के जो पेट्रोलियम एक्सट्रैक्शन के दौरान जो चीज़ें निकलती हैं उससे बनाया जाता है, ठीक है। तो synthetic fibre अगर आप देखें तो इनके कई ऐसे यूजेस भी हैं जो मतलब इनसे एक तरह से इनको प्लास्टिक भी कहीं पर कंसिडर किया है। जैसे आप अभी आगे पढ़ेंगे कि एक पॉलिस्टर, आप आगे पढ़ेंगे पॉलिस्टर से बॉटल्स बनाई जाती हैं, ओके। तो बॉटल्स तो प्लास्टिक की होती हैं, तो इसका मतलब क्या है कि आपका कहीं ना कहीं यहाँ पर जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, हम यहाँ पर इनके जो synthetic fibre हैं उनके हम ऐसे यूजेस पढ़ेंगे जो कपड़े बनाने में यूज़ होता है। मीन्स हम मेनली इनके कपड़े वाले यूज़, ठीक है, फैब्रिक वाले यूज़ या फिर थ्रेड बनाने वाले जो यूज़ हैं, जैसे रस्सी है, ठीक है, तो वो हम ज़्यादा इस चैप्टर में डील कर रहे हैं। अगर आप नेट पर सर्च करें तो आपको पॉलिस्टर हो गया या एक एक्रेलिक आपका synthetic fibre है, इसके कई और यूजेस मिल जाएंगे आपको। जैसे जो एक्रेलिक है उससे पेंट्स बनाए जाते हैं, उसको जो है पेंटिंग में उससे कई प्रकार के पेंट बनते हैं, उसको ग्लास की तरह भी यूज़ किया जाता है, कांच की तरह कई जगह पर कांच के ऑप्शन के रूप में। तो सोचिए बिल्कुल डिफरेंट प्रॉपर्टी है उसकी। तो यहाँ पर जो ये चैप्टर है हमारा synthetic fibre वाला, इसमें हम जो synthetic fibre हैं उनके मेनली वो वाले यूजेस पढ़ेंगे जो आपके कपड़े बनाने में यूज़ हो रहे हैं, ओके। कपड़े वाले यूज़ हम इसमें ज़्यादा पढ़ेंगे, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। हो सकता है आप इनके बारे में सर्च करें और आपको वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें नज़र आ जाएं, तो आप सोचें कि ये तो फाइबर से तो बिल्कुल ही डिफरेंट है, फिर इनको फाइबर क्यों कंसिडर किया गया है। इनको यहाँ पर फाइबर इसलिए बोला गया है क्योंकि ये जो है कपड़े बनाने में भी यूज़ होते हैं, ओके। बेसिकली जो है ये क्या है, आपके पॉलीमर्स हैं, जितने भी आपके synthetic fibre हैं, ओके। तो I hope आपको चैप्टर का जो कंफ्यूजन थी वो क्लियर हो गई होगी।
अब हम पढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ। तो पहला synthetic fibre आपका है जो आपकी बुक में दिया गया था, रेयॉन। ओके, पहले मैंने आपको नायलॉन पढ़ाया, वो मैंने इसीलिए पढ़ाया ताकि आपको हमेशा याद रहे कि जो फुली synthetic fibre है फर्स्ट, ओके, वो आपका नायलॉन होता है। ओके, रेयॉन भले ही नायलॉन से पहले जो है बन गया था, उसको पहले बना दिया गया था, बट क्योंकि इसमें वुड पल्प, ओके, लकड़ी का यूज़ होता है इसमें, जो एक प्लांट प्रोडक्ट है, तो इसलिए इसको सेमी synthetic fibre यहाँ पे लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं पहले पॉइंट में सेमी synthetic fibre बोला इसको बोला जाता है क्योंकि इसके प्रिपरेशन में वुड पल्प का यूज़ होता है। ओके, अब सेकंड पॉइंट है यहाँ पर, इसकी जो चमक होती है वो सिल्क फाइबर की जैसी होती है। सिल्क फाइबर आपने अपनी पिछली क्लास में पढ़ा था, जो आपको सिल्क वॉर्म से मिलता है। तो सिल्क जो है अपना लस्चर यानी शाइन के लिए फेमस है, तो सेम शाइन जो है आपके रेयॉन से बने हुए कपड़ों में भी होती है। बट सिल्क हर कोई नहीं खरीद सकता। ओके, सिल्क काफ़ी महंगा आता है, बट अगर कोई सिल्क की जैसी चमक चाहता है, उसके जैसी शाइन चाहता है और कम दाम चुकाना चाहता है, तो वो रेयॉन के कपड़ों को भी पहन सकता है। ओके, तो इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, आर्टिफिशियल सिल्क बोला जाता है। अब इसको नाइनटीन सेंचुरी में बनाया गया था, यानी 19वीं शताब्दी में इसका निर्माण हुआ था। ओके, लेट नाइनटीन सेंचुरी यानी आखिर में बनाया गया था 19वीं शताब्दी के। अब रेयॉन के यहाँ पर कुछ कैरेक्टरिस्टिक लिखे हुए हैं मैंने। कैरेक्टरिस्टिक को आप प्रॉपर्टीज़ भी कह सकते हैं, यानी गुण। रेयॉन के यहाँ पर आपको कैरेक्टर्स बताए हैं। शाइनी एंड लस्टरस, मतलब इसमें चमक होती है। ओके, बिल्कुल सिल्क के जैसा ये चमकता है, बट क्योंकि ये एक synthetic fibre है इसलिए इसको क्या बोल रहे हैं, आर्टिफिशियल सिल्क भी बोला जाता है। दूसरा यहाँ पर लिखा है बेटा ब्लेंड इजीली। अब ब्लेंड का मतलब आपने कई बार सुना होगा, जैसे आपको अगर चटनी बनानी है तो उसमें आप प्याज डालते हैं, आप उसमें टमाटर डालते हैं, ठीक है, तो बोला जाता है कि आप इसको ब्लेंड कर लीजिए, ब्लेंडर, ठीक है, मिक्सी में एक आपका जार आता है जिसको ब्लेंडिंग जार, जार बोलते हैं, यानी ब्लेंडिंग का मतलब है मिक्सिंग। तो ये जो रेयॉन का आपका फाइबर है, या ये इसको आप क्या कर सकते हैं, दूसरे फाइबर के साथ इजीली ये इसको मिक्स किया जा सकता है और उससे नई चीज़ें बनाई जा सकती हैं। ओके, इसको आपका दूसरे दूसरे जो आपके फाइबर हैं, चाहे वो नेचुरल फाइबर हो, उनके साथ मिक्स करके इससे नए टाइप की चीज़ें बनाई जा सकती हैं। एब्रेशन, तीसरा पॉइंट है एब्रेशन रेजिस्टेंट। रेजिस्टेंट वर्ड का मतलब होता है कि सह सकने वाला, यानी उसको सह सकता है। तो एब्रेशन का मतलब है यहाँ पर खरोच से है, ओके, रगड़ से है। तो इसमें इसके जो बने हुए कपड़े होते हैं, हम्म, या इसके बने हुए जो आपकी कारपेट होती हैं या मैट्स होती हैं, ओके, वो आपका उनमें रगड़ जल्दी से नहीं लगती है, ओके, उसको सह लेते हैं वो। चौथा पॉइंट है रिंकल रेजिस्टेंट। रिंकल का मतलब क्या होता है, जैसे फेस पर क्या होता है, बुढ़ापे में आपकी झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, ओके, तो कपड़ों में भी आप देखते होंगे, जैसे अगर आप उन पे ढंग से प्रेस नहीं करते हैं तो उस पर आपकी झुर्रियाँ टाइप पड़ जाती हैं, ओके, वो सिकुड़ सा जाता है, तो उसी को रिंकल कह रहे हैं। लेकिन जो रेयॉन के बने कपड़े होते हैं इनको प्रेस की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि वो क्या है, रिंकल रेजिस्टेंट है। ओके, अगर आप उसमें ऐसे ही बैठ जाते हैं, सो जा रहे हैं, तो आपके कपड़ों में रिंकल्स नहीं आएंगे, तो रिंकल रेजिस्टेंट होते हैं ये। ओके, फिफ्थ पॉइंट है आपका इंसेक्ट रेजिस्टेंट। I hope आपको रेजिस्टेंट वर्ड का मतलब क्लियर हो गया होगा, जो सह सकते हैं। ओके, तो ये इंसेक्ट से भी जल्दी से ख़राब नहीं होते, यानी इंसेक्ट इनको जल्दी अटैक नहीं कर सकते, इनके द्वारा जो बनी कपड़े होते हैं, ठीक है, या चीज़ें होती हैं। अब सिक्स्थ है इजी टू डाई, यानी इनको अलग-अलग रंगों में डाई किया जा सकता है, कलर किया जा सकता है। ओके, I hope आपको कैरेक्टरिस्टिक समझ आ गए। अब इन्हीं कैरेक्टरिस्टिक पे बेस इनसे सामान बनाए जाते हैं। हम्म, जैसे पहला यहाँ पर लिख रखा है कि इनसे अपैरल, अपैरल्स मतलब होता है कपड़े। ओके, जैसे आपकी साड़ी बनाई जा सकती है, दुपट्टा बनाया जा सकता है, अलग-अलग प्रकार की ड्रेसेस बनाई जा सकती हैं। सेकंड पॉइंट में लिखा है क्योंकि ये रिंकल रेजिस्टेंट होते हैं तो इनसे आपका बेड शीट्स बन सकती हैं, कर्टेन यानी पर्दे बन सकते हैं और कारपेट्स बन सकती हैं। ओके बेटा, तो ये आपको समझ आ गया होगा। अब हमारा नेक्स्ट जो आपकी बुक में, अ, synthetic fibre दिया गया है वो है पॉलिस्टर। ओके, ये पॉलिस्टर आपका काफ़ी फेमस synthetic fibre है। तो पॉली का मतलब आप लोग अभी तक जान गए होंगे, पॉली आप लोगों ने पॉलीमर में भी पढ़ा। तो पॉली शब्द का मीनिंग चाहे वो कहीं भी आए आपका, पॉली का मतलब होता है बहुत, एक से अधिक, मैनी। ओके, और पॉली प्लस एस्टर दो शब्दों से मिलके बना है ये। एस्टर एक प्रकार के केमिकल्स होते हैं। ओके, तो पॉली प्लस एस्टर यानी अब एस्टर देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपका जो एस्टर है वो आपका एक मोनोमर है। ओके, तो जब बहुत सारे एस्टर आपस में जुड़ जा रहे हैं तो क्या बन रहा है आपका, एक लंबी चेन बन रही है जिसे हम पॉलिएस्टर कह रहे हैं। ओके, पॉलिएस्टर। आ, आप लोगों ने, आ, जैसे, आ, आप लोगों ने प्रोटीन्स पढ़े हैं, प्रोटीन अमीनो एसिड से बनते हैं, तो लंबी जब काफ़ी सारे अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ जाते हैं तो उसको पॉली, आ, आपका पॉलीपेप्टाइड्स भी बोला जाता है। ओके, तो वैसे ही पॉली वर्ड कहीं भी अगर आप सुने तो पॉली का मतलब होता है मैनी। ओके, तो पॉलिएस्टर समझ आ गया। यानी अगर आपसे कभी पूछा जाए कि पॉलिस, जो पॉलिस्टर होता है इसमें मोनोमर यूनिट कौन सी है, यानी किन चीज़ों को आपस में जोड़ने से पॉलिस्टर बनता है, तो इसकी मोनोमर यूनिट क्या है, ester. Okay, I hope clear हो गया होगा आपको। Then second point, examples आप पॉलिस्टर के कई प्रकार के मतलब पॉलिस्टर होते हैं, जैसे यहाँ पे टेरिलीन है, ओके, पेट लिखा है यहाँ पे P E T PET okay अब ये पेट भले ही इससे कपड़े, ये आपका प्लास्टिक ही है एक प्रकार का पेट प्लास्टिक जो आपका पॉलिस्टर का टाइप है ओके बट इससे कपड़े नहीं बनते हैं, लेकिन आपकी बुक में दिया गया था, इसलिए मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल में इंक्लूड किया है। तो पेट से क्या होती है, जो आपकी पानी पीने वाली बॉटल्स होती हैं, फ्रिज बॉटल जिनको फ्रिज में रखा जाता है, जैसे सेलो की आती है, आपकी मिल्टन की आती है, फ्रिज वाली बॉटल्स आती है ना तो वो आपकी पेट प्लास्टिक से बनाई जाती हैं, ओके। तो पेट का फुल फॉर्म है आपका पॉली इथाइलिन टेरीफिथलेट, ओके। आप देख सकते हैं थर्ड पॉइंट में मैंने इसका फुल फॉर्म लिखा है। तो पेट पेट जो आपकी बॉटल्स होती हैं वो आपकी पॉलिस्टर यानी पेट आपका किसका एग्जाम्पल है, पॉलिस्टर का ही एग्जाम्पल है। देन यहाँ पर चौथा पॉइंट लिखा है ब्लेंडेड विद अदर फैब्रिक्स। अब ब्लेंडिंग शब्द आप रेयोन में भी पढ़ चुके हैं, यानी मिक्स करना, ओके। तो इस पॉलिस्टर को दूसरे फाइबर के साथ इजीली मिक्स किया जा सकता है, जैसे कॉटन के साथ मिला करके इससे क्या बनता है, पॉली कॉटन बन जाता है, यानी फिर जो वो फाइबर बिकता है वो पॉली कॉटन के नाम से बिकता है, ओके। यानी पॉली कॉटन में क्या क्या होगा आपका, पॉलिस्टर और कॉटन। अब ऐसा क्यों किया जाता है मिक्सिंग, क्योंकि कॉटन के अपने फ़ायदे हैं और पॉलिस्टर के अपने फ़ायदे हैं। तो जब हम जो है इन दोनों, इनके दोनों के फ़ायदे लेना चाहते हैं तो हम उससे तीसरी चीज़ बना रहे हैं जिसको पॉली कॉटन कह रहे हैं, ओके। ऐसे ही जब इसको वूल के साथ मिक्स किया जाता है तो पॉली वूल बन जाती है। टेरीकोट, देखिए टेरिलीन आपको मैंने बताया पॉलिस्टर का एग्जाम्पल है, तो जब आपका टेरिलीन और आपके कॉटन को मिक्स किया जाता है तो टेरीकोट बनता है। आपने टेरीकोट तो ज़रूर सुना होगा, ओके, अपने घरों में। तो ये आपको समझ आ गया होगा पॉलिस्टर के बारे में। अब हम पॉलिस्टर के कैरेक्टरिस्टिक पढ़ रहे, पढ़ लेते हैं। ज़्यादातर synthetic fibre के जो कैरेक्टरिस्टिक एक ही जैसे होते हैं, ओके। तो कैरेक्टरिस्टिक या फिर प्रॉपर्टीज़ ऑफ पॉलिस्टर क्या हैं, एक तो स्ट्रॉन्ग होता है यानी मजबूत होता है, ड्यूरेबल मतलब लंबा चलता है, ओके। देन ब्लेंड ईजिली, अभी बताया मैंने आपको ब्लेंड का मतलब इसको मिक्स किया जा सकता है दूसरे फाइबर के साथ। तीसरा है क्रिस्प एंड रिंकल रेजिस्टेंट। तो रिंकल रेजिस्टेंट तो समझ गए होंगे, यानी इसमें जल्दी से सिलवट नहीं पड़ती है, और क्रिस्प का मतलब वही होता है कि आपका ये सुकड़ता नहीं है जल्दी से, ओके। देन इंसेक्ट रेजिस्टेंट भी पता चल गया, यानी कीड़े मकोड़ों के द्वारा ख़राब नहीं होता जल्दी। एब्रेशन रेजिस्टेंट मतलब इस पर रगड़ नहीं पड़ती है, ओके। अब इसी की प्रॉपर्टीज़, जो इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं उसके बेस पर इससे अलग-अलग प्रकार की चीज़ें बनाई जाती हैं, जैसे यहाँ पर लिख रखा है। अब देखिए यूजेस में आपकी बुक में भी मेनली वही यूज़ दिए गए हैं जो इसके फाइबर यानी मतलब फैब्रिक वाले यूज़ ज़्यादा दिए गए हैं, कपड़े वाले, ओके। जो कपड़े से रिलेटेड जैसे आपके मैट्स वगैरह एक प्रकार से वो वाली चीज़ें ज़्यादा दी गई हैं, रोप्स वगैरह, हम्म, वो दिया गया है, थ्रेड वाले यूज़ या फिर आपके फैब्रिक वाले यूज़ दिए गए हैं, अदर यूजेस उसमें इंक्लूड नहीं किए गए हैं।
अब यूजेस ऑफ पॉलिस्टर में जैसे यहाँ पर लिखा है अपैरल या कपड़े बनाने में, okay, then carpet and mats बनाने में, थर्ड पॉइंट है कर्टेन्स यानी आपके पर्दे, टावल और ब्लैंकेट्स मतलब कंबल बनाने में यूज़ होता है। टेंट का जो कपड़ा होता है वो बनाने में, रोप्स यानी रस्सियाँ बनाने में, इन मेकिंग क्लोथ डायपर। अब ये थोड़ा अलग डिफरेंट पॉइंट है यहाँ पर। देखिए क्लोथ डायपर क्या होता है, डायपर तो आप सबने घरों में देखे होंगे और आपने ये भी देखा होगा कि डायपर जो है लोग यूज़ करने के बाद उनको इधर उधर फेंक देते हैं और वो काफ़ी जो है आपका कूड़ा फैलाने के लिए I think मतलब बहुत ज़्यादा वो कूड़ा फैलाते हैं। हुँ? उनको डिस्पोज करना थोड़ा प्रॉब्लम होती है उसमें, जल्दी से वो मतलब एक तरह से वो नॉन बायोडिग्रेडेबल टाइप का वेस्ट होता है जो जल्दी से आपका जो है ख़त्म नहीं होता है एनवायरनमेंट से। तो आपके आजकल चल रहे हैं क्लोथ डायपर। क्लोथ डायपर जो है क्या है, कपड़े से बने हुए डायपर होते हैं जिसमें पॉलिस्टर यूज़ किया जाता है, क्योंकि पॉलिस्टर क्या है, एक आपका synthetic fibre है, थोड़ा लंबा चलता है। दूसरा इसमें आपका जो है मतलब बाहर वाला चीज़ तो आपका उसका नीचे मतलब जो बॉडी पे लगता है उसमें तो दूसरी चीज़ होती है जो बेबी की बॉडी पर लगती है, लेकिन उसके बाहर का जो आउटर कवरिंग होती है उस डायपर की वो पॉलिस्टर से बनाई जाती है। ओके, तो वो आ, क्या होता है आपका कि क्लोथ डायपर का ये फ़ायदा है कि उसको हम बार बार रीयूज़ कर सकते हैं, उसको वॉश कर सकते हैं, फिर उसको दोबारा से बेबी को पहना सकते हैं। ओके, तो आपको ये समझ आ गया होगा पॉलिस्टर को इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि पॉलिस्टर आपका अच्छा वाटर एब्जॉर्बेंट भी होता है, यानी पानी को ये इजीली एब्जॉर्ब कर पाता है। तो आपको ये समझ आ गया होगा। ओके, अब यहाँ पर पॉलिस्टर से बने हुए जो यहाँ पर फैब्रिक है उनको दिखाया गया है। इसके बाद अब हमारा है एक्रेलिक। ओके, तो एक्रेलिक भी आपका बुक में पॉलिस्टर के साथ ही दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इसके मैंने प्रॉपर्टीज़, क्योंकि इसकी प्रॉपर्टीज़ आपकी पॉलिस्टर जैसी ही हैं तो उसको मैंने अलग से नहीं लिखा है, डायरेक्टली इसके यूजेस और प्रॉपर्टीज़ एक साथ ही यहाँ पर दिखा दी हैं। तो जो एक्रेलिक होता है, आप लोग सब लोग सर्दियों में ब्लैंकेट देखते होंगे जो आपकी काफ़ी शाइनी होती हैं, चमकदार होती हैं, ओके, मखमल जैसी बिल्कुल लगती हैं, तो वो आपकी एक्रेलिक की बनी होती है, यानी सिंथेटिक वूल, इसको सिंथेटिक वूल भी कहा जाता है। ऊन जैसी दिखती हैं क्योंकि जो है आपकी ऊन जो होती है प्रॉपर भेड़ वाली जो ऊन होती है, ओके, वो काफ़ी महंगी होती है इसके कंपैरिजन में। सोचिए अगर आप अच्छी क्वालिटी की ऊन का स्वेटर लेने जाते हैं तो आपको हज़ार रुपये से कम का जो है आपको स्वेटर नहीं मिलेगा। तो ऊन अगर आप कंबल लेने जाएंगे प्रॉपर प्योर ऊन की तो आपको कितनी महंगी पड़ेगी। उसके कंपैरिजन में जो एक्रेलिक होता है इसकी शाइन और इसका जो है क्या बोलते हैं लुक बिल्कुल वूल जैसा यानी ऊन जैसा होता है, पर उसके मुकाबले ये काफ़ी सस्ता होता है। तो इसीलिए इसको जो है सिंथेटिक या आर्टिफिशियल वूल भी बोला जाता है। ओके, जैसे रेयॉन को आर्टिफिशियल सिल्क कह रहे थे, वैसे ही एक्रेलिक को क्या बोला जा रहा है, आपका सिंथेटिक वूल बोला जा रहा है या आर्टिफिशियल वूल। ओके, एक ही चीज़ है।
अब ये हल्का होता है, यानी इसका वज़न काफ़ी कम होता है और इसको जो है ब्लैंकेट, शॉल, स्वेटर बनाने में इसका यूज़ किया जाता है। आपको ये समझ आ गए होंगे इसके यूजेस। ओके, अब यहाँ पर लास्ट में जो आपके चैप्टर में मींस जो synthetic fibre के एंड में बुक में दिया गया है, सभी जो synthetic fibre हैं उनके यूजेस, उनके जो है बेनिफिट दिए गए हैं उनके ओवर नेचुरल फाइबर। ओके, तो यहाँ पर मैंने बेनिफिट और इनके लिमिटेशन दोनों यहाँ पर बताए हैं, मतलब ये कैसे नेचुरल फाइबर की अपेक्षा अच्छे हैं और कैसे ये नेचुरल फाइबर से थोड़े से मतलब अगर कुछ चीज़ों में ये नेचुरल फाइबर से कम है, ओके, क्वालिटी में। तो देखिए पहले वही लिखा है आपको बेनिफिट ओवर नेचुरल फाइबर, यानी इनके नेचुरल फाइबर की अपेक्षा में इनकी क्या क्वालिटीज़ हैं, किस तरह से ये नेचुरल फाइबर से बेटर ऑप्शन है, कौन कौन सी क्वालिटीज़ में। ओके, तो पहला लिखा है ये अफोर्डेबल है। अफोर्डेबल मतलब इनको हर कोई जो है किस हर किसी के बजट में ये आ सकते हैं, मतलब इनको ख़रीदा जा सकता है लोगों के द्वारा, सस्ते होते हैं। दूसरा ड्यूरेबल मतलब लंबे चलते हैं। तीसरा स्ट्रॉन्ग मतलब मजबूत होते हैं। और चौथा इजी टू मेंटेन होते हैं, यानी नेचुरल फाइबर की अपेक्षा ये आपके सस्ते होते हैं, लंबे चलते हैं। ओके, स्ट्रॉन्ग यानी मजबूत होते हैं और इजी टू मेंटेन यानी इनको मेंटेन करने में दिक्कत नहीं होती है। ओके, तो अफोर्डेबल में जैसे एग्जांपल दूँ मैं आपको नेचुरल फाइबर से कंपेयर करके, तो जैसे आप अगर कॉटन का कपड़ा लेने जाएंगे या सिल्क का कपड़ा लेने जाएंगे तो आपको उसकी काफ़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। उसके अपेक्षा अगर आप रेयॉन का या पॉलिस्टर के कपड़े लेंगे तो वो आपको सस्ते होंगे। ओके, ड्यूरेबल मतलब लंबे चलने वाले, जैसे कॉटन के जो कपड़े होते हैं वो अगर आप दो चार वॉश बाद कहीं ना कहीं उनकी जो चमक होती है वो चली जाती है। ओके, लेकिन अगर रेयॉन के आप कुर्ती पहन रहे हैं या फिर पॉलिस्टर की शर्ट पहन रहे हैं कॉटन की अपेक्षा, तो वो थोड़ा लंबी चलती है, तो ड्यूरेबल भी हो गया आपका। ओके, स्ट्रॉन्ग का मतलब आपका, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया था, नायलॉन की रोप्स बनती हैं। ओके, तो मैंने आपको बताया था कि यदि आपके घर में जो जानवर हैं आप नायलॉन की रोप बांधेंगे उन पे, और आप अगर जो है दूसरी जो जूट से या उससे बनी वाली होती हैं वो बांधेंगे तो वो आपकी जूट वाली जल्दी टूट जाती है और नायलॉन वाली काफ़ी दिन तक चलती है। ईजी टू मेंटेन का मतलब है, अभी आप लोगों को बताया मैंने कि इनमें सिलवट जल्दी नहीं पड़ती है। ओके, तो अगर आप कॉटन की शर्ट हो चाहे कॉटन की आपके ड्रेसेस हो कोई, तो आप अगर उसमें थोड़ा सा भी बैठते हैं तो उसमें सिलवट आ जाती है। उसकी अपेक्षा रेयॉन हो गया, पॉलिस्टर हो गया, इनको आपको कोई दिक्कत नहीं होती है। आप इनको पहन के अगर सो भी जाएं तब भी इनमें आपके जो है सिलवट जल्दी से नहीं उठती। ओके, मतलब इनको डेली यूज़ में भी पहना जा सकता है। हुँ?
अब लिमिटेशन भी हैं, अगर इनके कुछ फ़ायदे हैं तो synthetic fibre के कुछ जो है नुकसान भी हैं, किसकी अपेक्षा, नेचुरल फाइबर की अपेक्षा। अब कैचेस फायर इजीली, यानी कैचेस फायर इजीली मतलब जो synthetic fibre होते हैं दे कैच फायर इजीली, ऐसे भी लिख सकते हैं आप, as compare to natural fibre. तो जैसे आप लोग दिवाली में सुनते होंगे, टीवी में भी आता है या आपको बताया भी जाता है, बुक्स में भी लिखा जाता है कि दिवाली के टाइम पर आपको जो है कॉटन यानी सूती से बने हुए वस्त्र पहनने चाहिए। ऐसा इसलिए है कि जो कॉटन वाले जो फाइबर होते हैं या नेचुरल फाइबर जो होते हैं, ओके, ये जल्दी से आग नहीं पकड़ते हैं, ठीक है। जैसे आप लोग घर में इसका एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं। आप कॉटन का कपड़ा लीजिए एक छोटा सा टुकड़ा, और उसकी अपेक्षा आप एक नायलॉन का या पॉलिस्टर के आपके घर में कोई शर्ट का टुकड़ा होगा तो जला के देखिए, देखिए कौन सा जल्दी जलता है, ओके। आपको उसी से पता चल जाएगा कि जो synthetic fibre होते हैं वो जल्दी आग पकड़ लेते हैं, ओके। Then less comfortable का मतलब है कि आरामदायक कौन से कम होते हैं, आपके synthetic fibre natural fibre की अपेक्षा कम आरामदायक होते हैं। अब आपको गर्मियों में जो है सूती के वस्त्र बड़ा जो है आपको आराम देते हैं, कॉटन से बने हुए कपड़े। अगर आप जो है पॉलिस्टर की शर्ट पहनेंगे तो आपको उससे बहुत गर्मी होगी, आपको जो है पसीना, आपका बिल्कुल बॉडी चिपचिपी हो जाएगी, क्योंकि ये फाइबर जो है हवा को पास नहीं होने देते हैं, ओके, synthetic fibre. उसकी अपेक्षा जो नेचुरल फाइबर होते हैं वो पहनने में कंफर्टेबल होते हैं। हम्म, तो आपको ये भी समझ आ गया होगा। Then आपका थर्ड है कि जो synthetic fibre होते हैं, क्योंकि ये मेनली केमिकल से बने होते हैं, तो they are not suitable for babies soft skin, okay, as they may cause irritation या स्किन रैशेस भी वो कर सकते हैं। जैसे जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं, आप लोग घरों में देखते होंगे कि उनको जो है एकदम से नए कपड़े लोग नहीं पहनाते हैं, उनके लिए लोग इधर उधर से अपने या अपने ही जो दूसरे उसके भाई बहन होते हैं उसके कपड़े पहनाए जाते हैं, या कोई घर में छोटा बच्चा हो उसके कपड़े बाँध मतलब पहनाए जाते हैं उसको जब न्यू बॉर्न होता है, या फिर अगर नए कपड़े भी लिए जाएँ तो उनको पहले धोया जाता है। उसके पीछे यही है कि जो बेबी की स्किन होती है, न्यू बॉर्न बेबी की, जो अभी अभी जन्मा हुआ बच्चा होता है या जो छोटे बच्चे होते हैं, तो उनकी स्किन काफ़ी सॉफ्ट होती है, काफ़ी नाजुक होती है, तो वो एकदम से उसमें एलर्जी हो सकती है, ओके। तो इसीलिए जो synthetic fibre से बने हुए कपड़े होते हैं वो छोटे बच्चों को नहीं पहनाए जाते हैं या उनके लिए सूटेबल नहीं होते हैं। तो I hope आपको ये चैप्टर मतलब जितना मैंने अभी तक पढ़ाया है समझ आ गया होगा। एक बार आप दोबारा से इस वीडियो को देख लीजिए, ओके, तब आपको सारा क्लियर हो जाएगा। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट होते हैं चैप्टर से रिलेटेड तो आप मुझसे जो है पूछ सकते हैं, ओके। बट एक बार आप पहली वीडियो भी देख लीजिए, फिर उसके बाद इसको देखिए और तब जो है आप मुझसे अपने डाउट पूछिए। उसके बाद हम जो है अब तीसरी वीडियो जो इसकी अगली वीडियो होगी उसमें हम प्लास्टिक को डिटेल में पढ़ेंगे, ओके। Thank you.